इस वक्त तोहारों का सीजन चल रहा है और इसके लिए सभी ट्रेनों में जबरदस्त भीड भी देखने को मिल रही है लोगों का घर जाने के लिए रिजर्वेशन भी नहीं हो पा रहा है रिजर्वेशन करवाने के लिए यात्री इदर उदर भटक रहे हैं वही प्लेटफॉर्म पर भी यात्रों के भीड देखने को मिल रही है तोहारों का मौसम है और ऐसे में हर कोई खुश है और ऐसे में हर किसी को अपने घर जाने की जल्दी है तो इसे चीज़ को जानने के लिए और समझने के लिए हम आ गए है न्यू दिली रेलवेस स्टेशन यहां से हम जनता से जानेंगे कि त्योहारों का मौका है तो ऐसे में उन्हें किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है क्योंकि ऐसा होता है कि कई बार रिजर्वेशन नहीं मिलते और लोग निराश हो जाते हैं इसी के चलते इन्यान रेलवेस ने भी फैसला किया है कि 24 अक्तूबर से लेके 4 नवंबर तक स्पेशल ट्रेनेज चलाई जाएंगी तो चलिए जनता से जानते हैं कि उनका इस पर क्या कहना है और कितनी मुश्किलों का सामना उन्हें करना पड़ता है एक तो ये मसला है कि टिकेट लेने में लोगों को काफी दिश्वारियां आ रही है और टिकेट अगर मिलती भी है तो वेटिंग में रखी जाती है तो जिसकी वज़ा से फैमिलीज होती हैं बचे होते हैं काफी दर्बदरी का सामना करना पड़ता है तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुली सिस्टम जो है वो खत्म है लेकिन कुछ खामिया है जो बड़ी खामिया है रिजर्बेशन यदि जादे बढ़ाते हैं तो और अच्छा ट्रेवलिंग करने के लिए और हम लोग तो अभी तक तो रिजर्बेशन मिल जा रही है लेकिन यहाँ पर यह है कि रिजर्बेशन आप पहले से चाहिएगा तो नहीं ततकाल वो सब करना चाहिएगा जिसे कि पाकेट से पैसा जादे लग जाती है ट्रेवलिंग तो हो जाती है लेकिन पैसे की बहुत जादे कपत हो जाती है ट्रैवलिंग टाइम ना ओला मिलती है टैक्सी में भी बहुत ज़ादा भीड रहती है और यहाँ पे गेट में भी यहाँ वैसा सोवीड वो नहीं है फैसिलेटी की डारेक्ट आराम से निकल पाए लोग किस तरीके से लोगों ने अपनी समस्याओं को सामने रखा और खुशी भी जताई कि अगर ऐसा होता है तो उनके लिए काफी अच्छा होगा महीं कुछ लोगों ने कहा कि घोशना तो हो जाती है पर ऐसे कदम नहीं उठाय जाते कैमरा परसन अमित के साथ मैं फराखान आर नाइन टीवी डेली